Welcome to the Bioversity Institute of Life Science Biology Hub. एक महीने आपके पास समय बचा हुआ है नीट के लिए, तो बस एक ही बात ध्यान में रखना है, अगर करना है तो करना है, नहीं करने के सौ बहाने हैं। तो अगर आपको करना है तो ठान लीजिए, अपना रूटीन तैयार कर लीजिए और एक वे से आपने अभी तक जो है कुछ कुछ चीज़ें कहीं यहाँ से पड़ी है, कुछ वहाँ से पड़ी है, कुछ यहाँ से, सारा चीज़ बिखरा हुआ है। आपको बस इतना करना है कि उन सब चीज़ों को एक वे में अरेंज कर लेना है, एक तरीके से उसको रख लेना है। अगर आपने एक वे में अरेंज कर लिया, चीज़ों को एक दूसरे से कोरिलेट कर लिया और उस हिसाब से अगर आपने क्वेश्चन प्रैक्टिस कर ली तो आपके लिए गोल्डन पीरियड होगा। इस एक महीने का समय का यूटिलाइजेशन यही है। अब कुछ चीज़ें खोज कर इधर उधर से पढ़ने की जरूरत नहीं है। आपने पढ़ा है, साल भर दो साल आपने इसमें समय दिया है, आपने तैयारी की है, उस तैयारी को बस समेटने की जरूरत है। एक सिस्टमेटिक वे में उसको करिए, सजाइए, एक दूसरे का रिलेशन जो है ढूंढिए, अच्छे से उसको कोरिलेट करिए, चीजों को, कॉन्सेप्ट को मिलाइए। नीट में पिछले लेक्चर में जैसे हम लोगों ने बात किया था, तीन तरह के क्वेश्चंस होते हैं। एक नॉर्मल क्वेश्चंस होते हैं जो ऑलमोस्ट आप बना ही सकते हैं। एक to the points numerical type questions होता है, आपको वो याद रखना है कुछ बातें, जैसे किसी साइंटिस्ट का नाम है कि उन्होंने क्या आविष्कार किया, कब आविष्कार किया। टेन परसेंट क्वेश्चन जो होते हैं, सेवेंटी टू एटी परसेंट क्वेश्चन तो आपका एनसीईआरटी सॉल्व कर देगा। जो टेन परसेंट क्वेश्चन हैं वो कॉन्सेप्चुअल बेसिस पर होते हैं। कॉन्सेप्चुअल बेस्ड होने का मतलब है कि वो किसी पार्टिकुलर टॉपिक से नहीं है, किसी पार्टिकुलर चैप्टर से नहीं है, वो एक मिक्स्ड कॉन्सेप्ट है। अगर आपने इकोलॉजी पढ़ा है, आपने जेनेटिक्स पढ़ा है, तो वो एक मिला जुला ऐसा कॉन्सेप्ट होता है। यानी कि जब आप ये समझ पाएंगे कि एक चैप्टर का दूसरे चैप्टर से क्या रिलेशन है, कैसे कॉन्सेप्ट को कोरिलेट करते हैं, वो टेन परसेंट क्वेश्चन भी आपके लिए आसान हो जाएगा। वही हम लोग कभी-कभी कहते हैं कि आउट ऑफ सिलेबस है। आउट ऑफ सिलेबस कहने का मतलब क्या है कि उसमें मिक्स्ड कॉन्सेप्ट, आप डायरेक्टली जो लाइन पढ़ते हैं उस लाइन से डायरेक्ट वो क्वेश्चंस नहीं है, वो क्या है, मिक्स्ड कॉन्सेप्ट है। तो यही चीजें आपको समझना है। एक महीना में आपने जितनी चीजें पढ़ी हैं, आपके पास जो भी चीजें हैं उसको एक वे में अरेंज करिए, क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिए और आराम से बिना स्ट्रेस के तैयारी करिए। अगर आपने अच्छे से समय दिया है तो उस समय का वैल्यू है ज़रूर, आपका ज़रूर इसमें मदद मिलेगी। तो आज हम लोग जो समझने वाले हैं वो है biological classification से लेके प्लांट kingdom तक का क्लासिफिकेशन तक। तो जब भी हम लोग क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो हम लोग क्या करेंगे, उसको रिलेशन में देखना है कि उसका इवोल्यूशन कैसे हुआ, वो कैसे डेवलप किया। अगर इस तरीके से आप उसको पढ़ेंगे तो आपको याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
और ये टॉपिक है भी इंपॉर्टेंट। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इससे चार से पांच क्वेश्चन हर साल रहते हैं और अगर ये टॉपिक आपने अच्छे से कर लिया तो वो चार से पांच क्वेश्चंस आपके हैं। यानी कि बायो को पहले जब आप हिस्ट्री इसका पढ़ेंगे तो पहले का बहुत अलग कहानी है, ये पहले लॉजिकली हम लोग सोचते थे, लेकिन लाइफ साइंस एक बड़ा ही अलग सब्जेक्ट है, इसमें लॉजिक से हटकर चीज़ें हैं। तो बायोलॉजी को जब सब्जेक्ट के तौर पर लाया गया शुरुआत में, तो इसमें दो ही Classification हुआ था, एक प्लांट का और दूसरा एनिमल का, जो अरिस्टोटल सर ने किया था कि प्लांट को तीन भागों में बांटा था, हर्ब, श्रब और ट्री। और वहीं एनिमल को जो है उन्होंने दो भागों में बांटा था कि या तो रेड ब्लडेड हो सकता है या तो रेड ब्लडेड नहीं हो सकता है, जिसका ब्लड रेड नहीं है। लेकिन बाद में टू kingdom Classification को फाइनली लाया गया, जो कि लीनियस सर के द्वारा दिया गया, कार्लस लीनियस सर के द्वारा। ये याद रखना है नाम कि टू kingdom Classification किनके द्वारा दिया गया है, लीनियस सर के द्वारा। इसके बाद लास्ट में आया फाइव kingdom Classification. ऐसे थ्री डोमेन भी है, लेकिन अभी वो आपको नहीं पढ़ना है। फाइव kingdom Classification में आर एच विक्टर सर ने 1969 में Classification दिया, जिन्होंने, जिसमें उन्होंने बताया कि ये पांच भागों में पूरे लिविंग वर्ल्ड को हम लोग बांटते हैं डोमेन में, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजी, प्लांटी और एनिमिलिया। और ये जो डोमेन थे, मोनेरा सबसे पहला ग्रुप था। यानी कि इसको अगर आप अच्छे से समझना चाहते हैं कि कैसे इवॉल्व हुआ, तो थोड़ा सा हम लोग डेवलपमेंट पर जोर करें। उसके लिए मैंने एक चार्ट तैयार किया है आपके लिए। जैसे मान लीजिए कि ये कोई ऑर्गेनिज्म है जो पहला ऑर्गेनिज्म है। थ्योरी तो बहुत सारे हैं कि लाइफ कैसे ओरिजिनेट हुआ अर्थ में, लेकिन हर थ्योरी का एक सार है। सार क्या है कि एक ऑर्गेनिज्म कहीं से आया, चाहे वो इवॉल्व हुआ, चाहे वो ऑर्गेनिक एवोल्यूशन से हुआ या पैनस्पर्मिक थ्योरी से आया, एक सेल कहीं से आया, उसी को हम लोग शुरुआत में ऑर्गेनिज्म कह रहे हैं, सेल या ऑर्गेनिज्म, क्योंकि पहले सेलुलर लेवल का ही ऑर्गेनिज्म माना जाता था। अभी भी है कुछ ऑर्गेनिज्म, सेल है, बैक्टीरिया सेलुलर लेवल का ही है। तो मान लीजिए कि वो पुराना सेल जिसको हम लोग प्रोकैरियोटिक कहते हैं, उसके पास कोई वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं था, और एक जब डेवलप किया तो यूकैरियोटिक सेल बना। तो पुराने सेल को हम लोग क्या कहते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल। तो जो पुराना सेल था उसको प्रोकैरियोटिक कहते थे। फिर उसमें डेवलप हुआ, न्यूक्लियस बने तो बना यूकैरियोटिक। अब प्रोकैरियोटिक जो थे उसको एक टर्म दिया गया मोनेरा, ये kingdom बना मोनेरा। अब मोनेरा में दो ही कैरेक्टर, या तो वो यूनिसेलुलर है और वो प्रोकैरियोटिक है, ये यूकैरियोटिक हो नहीं सकता, मल्टीसेलुलर हो नहीं सकता। तो मोनेरा का सिर्फ दो कैरेक्टर, यूनिसेलुलर और प्रोकैरियोटिक। अब ये जो डेवलप कर गया, जो यूकैरियोट बन गया, तो यूकैरियोट में क्या ऐसा हुआ कि तुरंत मल्टीसेलुलर चला गया? बिल्कुल नहीं, पहले यूनिसेलुलर वो भी था, तो उसमें यूनिसेलुलर हुआ और उसमें मल्टीसेलुलर भी हुआ। डेवलप तो ये भी करेगा ना, जो यूनिसेलुलर था मल्टीसेलुलर में डेवलप किया। जो यूनिसेलुलर था उसको नाम दिया जाता है प्रोटिस्टा। इसको हम लोग थोड़ा डिस्कस करेंगे इसके कैरेक्टर को कि ये यूनिसेलुलर है और यूकैरियोट है, इसको जरा सा हम समझाएंगे। उससे पहले थोड़ा सा मल्टी सेलुलर समझते हैं क्योंकि इसका रिलेशन है इससे। अब जो मल्टी सेलुलर में आए उसमें दो तरह के सेल देखे गए, एक जिसमें सेल वॉल था और एक जिसमें सेल वॉल नहीं था। तो हम लोग खुद को जानते हैं हमारे पास सेल वॉल नहीं है, तो मतलब कि ये कैरेक्टर हम ही लोगों का है, ये हो गया एनिमल वाला सिस्टम। अब जिसमें सेल वॉल था उसमें दो तरह के न्यूट्रिशन के मोड देखे गए, आइदर तो वो ऑटोट्रॉपिक था, आइदर तो हेटरोट्रॉपिक था। तो सेल वॉल के साथ ऑटोट्रॉपिक का होना ये दर्शाता है प्लांट kingdom को, और सेल वॉल के साथ हेटरोट्रॉपिक का होना ये दर्शाता है फंगस के kingdom को, फंगल kingdom को। क्योंकि दोनों के सेल वॉल में डिफरेंस है। सेल वॉल यहाँ भी होता है बैक्टीरिया के पास, ये किससे बना होता है, नाग और नाम से बना होता है। सेल वॉल होता है प्लांट के पास भी, मैक्सिमम केस में ये किससे बना होता है, सेलुलोज से बना होता है। और सेल वॉल होता है फंगस के पास भी, जो कि लार्जली काइटिन से बना होता है। इसको हम लोगों ने कहा फंगस, और ये जो था बिना सेल वॉल का उसको हमने कहा एनिमेलिया। अब ध्यान देने वाला बात क्या है कि ये जो ये डेवलपमेंट है प्रोकैरियोटिक से यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक से मल्टी सेलुलर, मल्टी सेलुलर से cell wall, without cell wall, क्या कोई सेल जब शुरुआत हुई क्या ये डायरेक्टली बड़ा प्लांट बन गया जो भी हम लोग देखते हैं लार्ज प्लांट्स? बिल्कुल नहीं। शुरुआत में जब ये डेवलप किया तो ये यूनिसेलुलर ही था, और यूनिसेलुलर में ही प्लांट के कैरेक्टर भी डेवलप हुए, एनिमल के कैरेक्टर भी डेवलप हुए, मल्टीसेलुलर तो बाद में जाके बना। तो वो सभी चीजें जो यूनिसेलुलर था और जिसमें अलग-अलग कैरेक्टर्स थे, क्योंकि हमने तो यहाँ कहा कि यूकैरियोट और मल्टीसेलुलर है उसी को प्लांट में रखेंगे, तो जो यूनिसेलुलर प्लांट का कैरेक्टर डेवलप किया वो कहाँ जाएगा, उन्हीं सबको उठा के जो है लाएगा प्रोटिस्टा में। इसीलिए प्रोटिस्टा का कोई जो है कैरेक्टरिस्टिक फीचर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसे तो कलेक्शन के द्वारा बनाया गया है। वो मल्टीसेलुलर हमने सोचा था कि मल्टीसेलुलर है, विदाउट सेल वॉल है, वो क्या होगा, विथ सेल वॉल है, वो ऑटोट्रॉपिक प्लांट होगा। लेकिन देखा कि प्लांट के कैरेक्टर जो है वो यूनिसेलुलर में भी है, कुछ एल्गी है जो यूनिसेलुलर है लेकिन प्लांट है, एल्गी तो प्लांट ही है, तो उसको कहाँ रखेंगे, मल्टीसेलुलर में तो होगा नहीं। उनको लाया गया एक अलग से kingdom बनाया गया जिसको हम लोग कहते हैं प्रोटिस्टा। तो जो भी प्लांट में थे यूनिसेलुलर, जो भी फंगस में थे यूनिसेलुलर और जो भी एनिमल में यूनिसेलुलर था, सबको लाया गया कहाँ, प्रोटिस्टा में। ये याद रखना आसान होगा। आप हमेशा जब भी क्लासिफिकेशन पढ़ें तो उसको डेवलपमेंट से जोड़ कर पढ़ें, क्योंकि वो डेवलपमेंट का ही प्रोसेस है। क्लासिफिकेशन हम लोग क्यों कर रहे हैं? क्योंकि समय के साथ चीजें बदल रही है, समय के साथ ऑर्गेनिज्म इवॉल्व कर रहा है, और उसी इवॉल्व करने के कारण हम लोगों को अलग-अलग तरह के ऑर्गेनिज्म देखने को मिल रहे हैं, नए-नए तरह के, जिसे हम लोग क्लासीफाई करते जा रहे हैं कि नहीं ये ऐसा है, ये ऐसा है, ये ऐसा है। तो आपको वो डेवलपमेंट के प्रोसेस को समझना पड़ेगा, तब आपको याद रखने की जरूरत नहीं।
अब जो प्लांट बना, ये यही प्लांट kingdom अलग से हम भी हम लोग पढ़ते हैं। अब उसी को एक टेबल के फॉर्म में आपका एनसीईआरटी है, एकदम सिंपल शब्दों में इसको समझ सकते हैं हम लोग। सेल टाइप, तो सेल टाइप में प्रोकैरियोटिक किसका था? मोनेरा का था, बाकी सब क्या है? यूकैरियोटिक है। एक खत्म हो गया कहानी। सेल वाल, सेल वाल तो सब में होता है, सब में मतलब सिर्फ एनिमल में नहीं होता है, बाकी लार्जली सब में होता ही है। मोनेरा है, इसमें सेल वाल होता है, पॉलीसेकेराइड अमीनो एसिड का होता है, नाग नाम का होता है। प्रोटिस्टा, इसका तो कोई कैरेक्टर ही नहीं है, क्योंकि इसमें प्लांट भी है, इसमें एनिमल भी है, इसमें फंगस भी है, इसीलिए कोई स्पेसिफिक कैरेक्टर किसी में अगर प्लांट वाला यूनिसेलुलर है तो होगा, अगर एनिमल वाला यूनिसेलुलर है तो नहीं होगा। अब आते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का, ये इसी में तो बस एब्सेंट है, ये प्रोकैरियोटिक है, बाकी सब क्या है? यूकैरियोट है, मतलब सब में प्रेजेंट है। इसके बाद आइए बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, तो शुरुआत में सेलुलर टाइप था, क्योंकि ये इसका तो कैरेक्टर ही है यूनिसेलुलर का, और इसका भी कैरेक्टर यूनिसेलुलर, तो ये दोनों क्या है? सेलुलर लेवल का ऑर्गेनाइजेशन रखता है। अब यहां से शुरू होगा multi cellular level, tissue level और organ level. Mode of nutrition, इसमें दोनों होता है। मोनेरा जो है इसमें फोटोसिंथेटिक भी हो सकता है, हेटरोट्रॉपिक भी हो सकता है। जो बैक्टीरिया हमें हानि पहुंचा रही है, जिससे हमें बीमारियां होती हैं, वो क्या है? हेटरोट्रॉपिक है। और जो अपने से जी रहा है वो क्या है? ऑटोट्रॉपिक है। इसमें दोनों काम हो रहा है। प्रोटिस्टा में तो इसका तो कोई कैरेक्टर ही नहीं है, अगर प्लांट वाला है तो ऑटोट्रॉपिक होगा, एनिमल वाला है तो हेटरोट्रॉपिक होगा, इसका तो कोई मेजरमेंट ही नहीं है, क्योंकि इसको तो कलेक्शन के द्वारा बनाया गया है। अब आइए फंगस वाला पार्ट में, तो फंगस हमेशा हेटरोट्रॉपिक नेचर के होते हैं, और हेटरोट्रॉपिक में भी स्पेसिफिक क्या, आइदर तो वो सेप्रोफाइटिक होगा, आइदर तो वो पैरासाइटिक होगा, दूसरा कोई नेचर है ही नहीं। इसके बाद आइए प्लांट में, प्लांट ऑटोट्रॉपिक होते हैं, मोस्टली ऑटोट्रॉपिक होते हैं, ऑटोट्रॉपिक प्लस हेटरोट्रॉपिक भी हो सकते हैं, लेकिन ऑटोट्रॉपिक होते ही होते हैं। अब क्या आ गया एनिमल में, एनिमल क्या होते हैं? हेटरोट्रॉपिक होते हैं, और हेटरोट्रॉपिक में भी कैटेगरी है, जैसे एनिमल होलोजोइक होता है और सेप्रोफाइटिक होता है। होलोजोइक मतलब जो सॉलिड फूड को इनगल्फ कर रहा है उसको हम लोग होलोजोइक कहते हैं। तो ये हो गया biological classification, five kingdom classification. अब।